है जिला पदादी कारी के समक्त है इनको लेकर आज जांश टीम गटित के गई जो जांश टीम आकर यहां जाज करके गई आकर क्या दिक्कत है उस परकार के लोगों से आप लोगों को सबसे पहले आप लोगों का मैं शुर्य आदा करता हूं कि आप लोगों यहां आए और ठाकुलेंग में एक पर्तिक चिन का अनावारंग किया गया जो एक धर्म इसे इसको दर्शाता है यह ममला पुर में करें दिनों से चल रहा है और ज्यादा तर लोग इससे नापूस है कुछ लोग वान ये विधायकी को भी कॉल के मैं विधायक पर्तिक होने के नाके मेरे पास भी लोगों का आना जना रहा है और लोगों ने कहा कि छाकुरेज में इस तरह का कित हो रहा है फिर हम लोगों ने दो तिर लोगों ने हापस में बात करके एक साथ मिल जुल के मुख पारसद को फोन के ये लोगों आखिर एकायक क्यों क्या है मुख पारसद कर दो ने कारिवागों जह भॉल म्ह Ann greki के सध्या मुखपारसद ने कहा कि ये T है ये N है लुग बैएंट तरम का चस्वा उतार के देगें मंदर का फोटो था फिर अब यह धरम का चस्वा उटार के देगें उसका जबाभ संतुष्च नहीं हुए फिर हम लोग उन्हें काड़ी प्दाजीकर को फॉल की काड़ीकारा की मिरा जिद्धा के जेवाब था और उन्होंने साथ वर्दों में कहा कि यहाँ उपर जा सकते हैं फिर हम लोग बैटके विचार बेमस किये देखे कि छीजें खराब हो रही है जगए जगए बात होने रखे थी कि थाकुरज में इस तरह का अचानक लोगों बनवाया जा रहा है फिर हम लोगों ने मिलके जिला पताजी कारी के पास किये जिला पताजी कारी को हम लोगों ने आबेदन दिया और यहां की भटना को हम लोगों ने जिला पताजी कारी को बताए जिला पताजी कारी ने तुरन संध्यान में लेके कि उतु लोगों को हटवा रहे हैं पर उसके बाद भी मुखपारसद बार आम जनों को गुम्रा क्या जा रहा है इसके बार मुखपारसद ने परती के रहते हुए कि वो परती चिन हर्गोरी मंदिर का है कि यह इस तरह का कई भाद हर्गोरी मंदिर के बारे में उन्होंने नहीं बताई है उसके बाद उन्होंने सायद मुखपासद मोदय से मैं यह बोलूँगा कि सायद मुखपासद स्री हर्गोरी मंदिर का दर्शन अच्छा से दर्शन करें। तो उस चिन में पताता है। जबकि हर्गोरी मंदिर में तिलसुल है। आप किसको बेकुप बना रहे है। आप नगर के नगरवास्यों को बेकुप बना रहे हैं। आप इस चिन को लेके नगरवास्यों को बेकुप बना रहे हैं। आपके समय बस्ताचार के जो कारी हो रहे हैं। उसको छुपाने के लिए आपके सर्जयत रुच रहे हैं। आपके इस सर्जयत से क्या हो सकता है। साथ भूल गए है। आप दूसरे को बोलते हैं। कि जानकारी का अभाव पहले तो आपको जानकारी की जुकत है। आपको जानकारी नहीं है। आप इतियास की बात करते हैं। अर्गोरी मंदिर की बात करते हैं। ठीक है, बहुत अच्छी बात है। इतियास है। रविन्द्राप ठापूर के वनसदी इसकी अस्तापने की जी। तो पार्षण जी, अपना राचन ते चमकाने, लिए बात कारती है। हींदू मुश्णिम हम लोग भाई भाई हैं। और सुरू शे हैं। सब लोग एक डूसरे का माना संभान करते हैं। यहांके सभी मुसलिम मंदिरों का अधिर करते हैं, यहांके सभी हिंदू ममस्जित का सम्मान करते हैं. आप चीजों को इस तरह से करना और मैं आपको ये बोल ला जआओँगा, कि इस तरह का आप एक सम्मुधान ज़द पर बेटे हैं, और इस तरह का किर्थ कहीं सब्सक्राइब आपको सुभा देने देता है और आपको बोलने का तरीका देए चीजे हुई इस पे बाते चलने लगा लोगों के भी इसमें बात्चीत आई चाना तरफ इसका बात चलना है तुछ लोग हम लोग के पास आये कि भाई लोग को बताते हैं हम लोग आये हम लोग उस बात को भिचाब दिवांस के आपको फोन के कारिपालक पाजिकारी को फोन के आप लोगोंने रिस्पोंस लेजिया फिर हम लोग जिलागे जीम साब से मिले सब से मिले हम लोग तो यह तो हम लोग समाज के हिट में काम करते हैं, हम लोगों ने उस चीज को उजागर ने किया, लोगों को बताने का काम ने किया, हम लोगों ने परसासरिक मदर लिया, हम लोग एक समाज सेजी के तरह ही काम करते हैं, हिंदो मुस्मी महाचारा को बचाने के लिए काम करते है और आप जो उलुल जुल बयान किते हैं, इने चलने वाला यहांपे हैं, कि आप बोत भुद्धी भी हो गए हैं, बाकी लोग को भुद्धी नहीं हैं, वो अपना भुद्धी अपना ग्यान अपने पास रखे हैं, हमें फरकने पड़ता आपका इससे, और कते ही भी, हमें डि मुस्लिम सब कोई मिल जब का घ्रोष करेंगे और आपको Telewश करेंगे अब वो परियास कर रहा है हम तो यह नहीं करेंगे को परियास कर रहा है लेकिन ये लोगों को समझना चाहिए कि इस तरह का बयानवाजी से संपर्दाइक माहौल जो है संपर्दाइक सोहार्द जो है वो जो माहौल है यहां का सांतिपूर माहौल है वो बिगरता है इसलिए ऐसे बयानों से बचना चाहिए हर जो मंदिर है वो बहुत पुरानी मंदिर है वो नगर पंचाय जो है प्रसाशनिक है उसमें यह जो लगाया गया था लोगों को यह समझ में आया कि वह नहीं होना चाहिए तो वहां से मिटाया गया लेकिन ऐसा बयानबाजी करने से ऐसा बयानबाजी अगर होते रहे तो जो आपसी माहौल है जो गंगा जमना तहजीब है इस गंगा जमना तहजीब को ठेस लगेगा इससे सोहार्थ बिगरेगा इसलिए मैं यहीं आगरह करूंगा सबी लोगों से कि इस तरह का बयानबाजी नहीं करें परसाशन भी देख रहा है परसाशन जो उचित समझेगा वो करेगा लेकिन इस तरह का जो लोगों का मिस्तमाल ह मंदीर है मंदीर सब के लिए सब लोग मंदीर को सभी लोग उसको मानते हैं कि मंदीर है तो एक पुरानी चीज है उसकी जगए जो जहां है वो है जो लोग उस पर आस्था है उसको पुझा करते हैं लेकिन यह है कि इस तरह का बयानबाजी लोग नहीं करें मैं यहीं लोग जो है एक से एक जलन्क बुद्दा को उठाते रहते हैं इसके लेकर करके सरप्रसम को हम आपके चैनल को बहुत बहुत दन्वाल अब रहे गई आपके सवाल है देखिए यह ठाकुर गंज यह किसन गंजिला तो आप यह कह लिए गंगा जमनी तहजीब के नाम पे किसन गंजिला ओल ओप इंडिया भारत के संपुर्ण भारत में किसन गंजिला एक अपने जगह में मिसाइल है यहां अपना यह मिसाइल रखे हुए है जो गंगा जमनी तहजीब पर कोई भी आच ना आने दिया है और उमीद है कोई आच आएगा भी नहीं और कुछ लोग का काम है अपना रोटी सेखने का तो अब रोटी सेखने वाला बीमारी जिनके पास में है और जिनको हम कहलाने की बात है तो वो बात तो मैं नहीं आपसी कर सकता हूँ रागए यह आपने जो सवाल उठाया है लोगों के बारे में तो लोगों के बारे में एक बात मैंने राजर महासचीप स्रीमान हैवर बबा का सुना और हमको बहुत ताज्यूब लगा जहां वो खुद गंगा जमनी ताज्यीब से जुड़े हुए है गंगा जमनी ताज्यीब के साथ साथ वो कदम के कदम पे चला रहा है लेकिन ऐसे ब्यक्ति के मूझ से ये बात निकलना अच्छा नहीं कदम वो जो कहें जिस सो बर्स पहले कोई यहां आ करके और कोई कह दे ये इतिहासिक चीज़ है ये हैवरोवा का कहना है और ये बात सरासर गलत है अगर इतिहास को अगर खोजते हैं हैवर जी तो मैं उनको इतिहास दिखाना चाहता हूं महाभारत कालीन में महाभारत कालीन युद्ध जो हुआ महाभारत कालीन का जो समय था उस में का जो है उतिहास बलट करके देखें जो उनको मिलेगा जो ठाकुरगंज में पांडब का अग्यात बास में यहां एक साल का जो है योगदान था या नहीं और उसी योगदान के तर भाठ डाला पोकर है और भाठ डाला पोकर के बगल में वो मंदिर है अगर उसका लोबो लगा इस पर में कुटिसाइज करना अच्छी बाद नहीं धिये ठापूर गर्ञ का नाम जो ठापूर गर्ण रखा गिया क्यों रखा गिया यह तो कितिहासकार और किताब बताएगा हम उतना दूर तक तो आपको जो है नहीं पटा पाईगे लेकिंगे जो हमने जानकारी में और वह जानकारी महाभारत का डasures जो मैंने आपको बताया महाभारत के समय में ये जगर अग्यातबास का जो एक साल का जो समय था वो एक साल पांडव का अग्यातबास यहीं पे हुआ और यही राजा यह नेपाल के अंडर में आता था उस ताइम राजा विराग थे नेपाल के राजा में और किचक बद में ज जहां आज भी सारे लोग जाते हैं हम हिंदू मुस्लिम सारे मिल करके उहां भी जाते हैं हर पर्ण में उन एक साथ साथ दिखाई पड़े रागई वाली बात उस टाइम से महाभारत के टाइम में यह जगह पे जहां पे जुद्धुवा पाकॉरब सैना जो आया था पांडब कोई करने के लिए गाई सब जो ले जा रहा था गाई को रुका गया जिसका छीर समुद्र है ठाकॉरगन से दच्छिन भाग धाला है साग धाला पुखर है उसी में जो है हर गौरी मंदिर में जो सिवलिंग जो था उसको जो है पांडब अपने अज्याद बास में अस्था अर्पित किया हुआ है इतिहासी जगा यह था और उसी का कि यह है उसी के इस पर में आज देख लीजे बाहर कुछ भी हुआ लेकिन ठाकॉरगन जो है आज तक सब हर चीज से अच्छुता है इसके पीछे उपर वाले का किरपा है और हम दोनों समुदाए कल भी एक थे आज हैं और कल भी एक रहेंगे सबसे हाज जोड करके बिंति करता हूं किसी भी अफवाह में कोई ना जाया हम लोग जैसे कल मिल जुल करके थे गंगा जमनी ताजीब को लेके चल रहे थे हम हर समय उसी ताजीब को लेकर के चले इसमें बहुत ही देश में किसन गंज का ना ब्र तो इसमें अगर कोई राजनीति का करके जुड़ता है यह गलत भावना है और हम यही कहेंगे कि किसी मंदीर मस्जिद या फिर किसी सरकारी दफ्तर में इस तरह का लोगो लगना मेरे विवेक के खिलाफ और मैं कहूंगा कि यह आपसी सोहार्द और यह जाती भेद का मामला सामने आ जाता है इसलिए हमारे आस्थानिये नेताओं को चाहिए कि ऐसा नहीं करके जिस तरह से हमारा ठाकुर गंगा जमनी तहजीब बन करके चल रहा है इस तरह से चलने दे और इसमें ताना कसी ना करें और ताना कसी अगर करते हैं तो यह उनकी मनमानी होगी और ऐसा ना करें यही